चलिए आप सभी लोग biotechnology अच्छे तरीके से आप सभी ने पढ़ लिया। अरे पढ़ लिए कि नहीं? Biotechnology की एक एक बातों को, एक एक बिंदुओं को हमने पिछले क्लासों में आपको बताए हैं और आज की क्लास में आपकी स्टार्ट होगी एक नया अध्याय, नया चैप्टर, जिस चैप्टर का क्या नाम है? Biotechnology and its application. Biotechnology and its application. अब बताइए, आपने देखा biotechnology में आपने क्या देखा, हमें ये बताइए। तो आपने देखा कि सर biotechnology में हमने जीवों के जीन में काफी परिवर्तन किए हैं और जीन में परिवर्तन कर करके नए नए क्वालिटी और नए नए अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे, जीव जंतुएं, सूक्ष्म जीव का निर्माण कर सकते हैं। अरे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? ये सारी चीजें कर सकते हैं biotechnology की मदद से। अब बताइए, अब हम निर्माण कर देंगे, मानो कि एक बहुत अच्छा पौधा निर्माण किए, जो पौधा किसी भी मौसम में उग जाता है, किसी भी मौसम में मतलब उसका जन्म हो जाता है, और वह पौधा के किसी भी प्रकार से कोई भी कीड़े मकोड़े नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं, और साथ ही साथ उसमें फलों उलों का उत्पादन भी अधिक मात्रा में है। सब कुछ कर दिए। तो अब बताइएगा, पौधे का निर्माण ऐसा हमने किया, तो क्या इस पौधे का हम प्रयोग नहीं करेंगे? क्या प्रयोग करेंगे? तो biotechnology में आपने बनाया और इस चैप्टर में हम उसका क्या करेंगे, एप्लीकेट करेंगे, अर्थात प्रयोग करेंगे, उपयोग करेंगे। और कौची कौची करेंगे प्रयोग, कौची कौची उपयोग करेंगे, और कुछ कुछ बनाएंगे भी, वो भी हम आपको चर्चा आपके सामने छोटी छोटी बिंदुओं में हम करेंगे। कैसे किया जाता है ये आपने पिछला चैप्टर में पढ़ा कि जीन को कैसे काटते हैं, जीन को कैसे ट्रांसफर करते हैं, कैसे एगो के अंदर भेजते हैं, पिछले क्लासों में पढ़ा। अरे पढ़ा कि नहीं? आप बताइए, जेनेटिक इंजीनियरिंग में मुख्य हथियार कै गो था? तीन गो था। अरे था कि नहीं? पहला क्या था? एंजाइम। दूसरा क्या था? वेक्टर। और तीसरा क्या था? क्या तीनों के बारे में नहीं जान गए हैं? सब कुछ जान गए हैं। तो कर अब कौची कौची का निर्माण किया गया सर? Biotechnology का जिस जिस चीजों का इस्तेमाल किया गया है उनमें से कुछ चीजों को एनसीईआरटी पढ़ने इस चैप्टर में दिया है और उसी चीजों का हम यहाँ पढ़ेंगे, अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम आपको यहाँ पर बताते चलेंगे कि biotechnology का जो प्रयोग किया गया है कौन-कौन से क्षेत्रों में किए गए हैं, सबसे पहले ये आप लोग जान जाइए। तो biotechnology का प्रयोग जो किया गया है ये छह क्षेत्रों को आप लोग याद रखिएगा।
सबसे पहला बायोटेक्नोलॉजी का कौन सा फ़ील्ड में किया गया प्रयोग? मेडिकल फ़ील्ड में। मेडिकल फ़ील्ड बोले तो क्या कहोगे? चिकित्सीय क्षेत्र में। मेडिकल फ़ील्ड में हमने तरह तरह का क्या बनाया है? दवाइयाँ बनाई है मेडिकल के फ़ील्ड में। कौची से बनाया है? तो आप कहोगे, सर, जीन में परिवर्तन करके बनाए हैं। अरे, जीन में परिवर्तन जैसी हुआ, जैसी बायोटेक्नोलॉजी की बात आ गई। अर्थात सबसे पहला कौची बोलेंगे, सर, हम मेडिकल फ़ील्ड में किए हैं, अर्थात बहुत से चीजों में किए हैं, जैसे कि डायग्नोस्टिक में भी किए हैं, दवाइयाँ उवाइयाँ बनाने में, ये सभी चीजों में। अर्थात एक बिंदु में बोल दो ना कि मेडिकल फ़ील्ड में हम क्या करते हैं, बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं। दूसरा नंबर में एग्रीकल्चर फ़ील्ड में, एग्रीकल्चर फ़ील्ड बोले तो क्या कहेंगे, कृषि के क्षेत्र में। आज के समय में जीन में परिवर्तन ला लाकर नए नए प्रकार के अलग अलग प्रकार के पौधों का हम सभी लोग क्या कर रहे हैं, निर्माण कर रहे हैं, जिससे पैदावार की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। अरे हो रही है कि नहीं? अर्थात हम लोग एग्रीकल्चर के भी क्षेत्र में हम बायोटेक्नोलॉजी का क्या कर रहे हैं, प्रयोग। तीसरा नंबर में संसाधित खाद। अब हमारे ऐसे ऐसे चीजों का बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम फ़सलों का भी निर्माण किए हैं जो लंबे समय तक संसाधित रह सकता है, लंबे समय तक वह खराब नहीं हो सकते हैं। या ऐसे कोई जगह का भी निर्माण किया है जहाँ पर यदि आप खाद्य पदार्थ रखते हैं तो वह लंबे समय तक खराब, नष्ट नहीं होंगे। अर्थात हम कहेंगे सर संसाधित खाद्य का भी क्या किया है, बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग करके निर्माण किए हैं। अगला नंबर में बायोरेमिडिएशन। बायोरेमिडिएशन का मतलब क्या होता है, जैव सुधार। जीवों में भी सुधार किए हैं, नहीं किए क्या? किसी की गाय दो लीटर दूध दे रही है, हमारे बगलवा वाली के पचास लीटर दूध गाय दे रही है, तो हमने दो लीटर दे रही है दूध गाय तो क्यों दे रही है, इसका मतलब कोई जीन ऐसा होगा। पचास लीटर दे रही है बगलवा वाली तो वो क्यों दे रही है, इसमें भी कोई जीन होगा। तो हमने जीन को काटा कूटा और बढ़िया वाला जीन को यहाँ चिपका डाला, तो बताइएगा यह एक प्रकार का जैव क्या हुआ, सुधार हुआ। जैव के सुधार से मानव का क्या हुआ, कल्याण हुआ। हुआ कि नहीं हुआ? अगली बातें, वेस्ट ट्रीटमेंट, खराब चीजों का जो भी वेस्ट मटेरियल है उस खराब चीजों का हमने क्या किया, ट्रीटमेंट किया। ऐसे भी आपने पिछले क्लासों में देखा था सीवेज ट्रीटमेंट, नहीं पढ़े थे, वहित मल उपचार, कितना गंदा चीज, अपशिष्ट चीजें आ रही थी, आ रही थी कि नहीं, और उस अपशिष्ट चीजों को हमने क्या किया, तो आप कहिएगा उस अपशिष्ट चीजों को सूक्ष्म जीवों की मदद से हमने क्या कर दिया था, उपचार कर दिया था। अरे किए कि नहीं किए? अर्थात कह सकते हैं वेस्ट ट्रीटमेंट और एनर्जी प्रोडक्शन। एनर्जी प्रोडक्शन का मतलब होता है ऊर्जा उत्पादन में भी बायोटेक्नोलॉजी का क्या किया जाता है, हेल्प लिया जाता है। अगला नंबर में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, मतलब ऐसी ऐसी फसलों का भी निर्माण किए हैं जो फसल आवश्यकता से ज्यादा मात्रा में उत्पादन देते हैं। पहले के, आज से पहले के समय में एक कट्ठा में तीन मन धान होता था, आज एक कट्ठा तीन मन बोलते हैं, अरे दो किलो, तीन किलो, पांच किलो होता था। आज के समय में कट्ठा में एक से तीन किलो मन धान हो रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने ऐसी फसलें का निर्माण किया, जेनेटिकली मॉडिफाइड किया। जेनेटिकली मॉडिफाइड का मतलब अनुवांशिक रूपांतरित फसलें का निर्माण किया। मॉडिफाइड का मतलब कुछ और नहीं होता है, मॉडिफाइड का मतलब होता है रूपांतरित, रूप में अंतर कर दीजिए उसे ही कहते हैं मॉडिफाइड। जैसे किसी का बाइक है, तो बाइक तो बाइक है ही है, तो वो डायरेक्ट आया बोला कि सर हमने गाड़ी को मॉडिफाइड किया, इसका मतलब कुछ दूसरा गाड़ी ले चलाया नहीं, उसी गाड़ी में कुछ एक्स्ट्रा ऐसे कार्य को किया, रूप के उसके अंतर ला दिया, ऐसे कामों को किया कि, तो उसे हम बोल दिए मॉडिफिकेशन किया है, मॉडिफाइड किया। फसलें वही है, वही धान का फसल है, केवल हम उसमें क्या किए हैं, मॉडिफिकेशन किए हैं, अर्थात कह सकते हैं सर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के भी निर्माण किए हैं। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है कि बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग कौन-कौन से फील्ड में किया जाता है, तो आप बताइएगा कौन-कौन से फील्ड। पहला बोलो, पहला क्या कहोगे? पहला क्या? दूसरा क्या बोलोगे? एग्रीकल्चर। दूसरा क्या कहोगे? तीसरा क्या कहोगे? तीसरा क्या बोलोगे? प्रोसेस्ड फूड, मतलब ऐसे फसलों का भी निर्माण किए हैं जो लंबे समय तक स्टोर रह सकते हैं, सड़ेंगे गलेंगे नहीं। संसाधित, संसाधित का मतलब होता है रखना, संसाधनों को, खाद्य पदार्थ को रखना। चलिएगा उसके बाद कौची का बोलिएगा अगला बायो रेमिडिएशन बोले तो सुधार। अगला आपने क्या किया? वेस्ट ट्रीटमेंट या फिर क्या बोलोगे? एनर्जी प्रोडक्शन। अगला नंबर क्या बोलोगे? जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का भी हमने क्या किया जी? निर्माण किया। बात समझ में आया? ये सभी चीजों का हमने क्या किया है, हमने प्रयोग किया है कौची का, बायोटेक्नोलॉजी का। कोई दिक्कत यहां तक याद रहेंगे ना? चार गो तो ऐसे याद रह जाएगा। पहला नंबर में मेडिकल फील्ड में, दूसरा नंबर में एग्रीकल्चर, इतना तो याद रहेगा। मेडिकल और दूसरा अजीब के नहीं सुधारोगे, मतलब bio remediation, bio remediation, bio remi जैव के सुधार में। एगो और याद रख लेना, कौची याद रख लेना, waste treatment and energy production. कोई दिक्कत है यहां तक? ये थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। जब इतना रखिए लीजिएगा याद, तो जेनेटिकली, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का निर्माण नहीं किए हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बोल दीजिएगा। जब इतना याद रखवे कीजिएगा तो और रख लीजिएगा क्या जी, तो आप कहिएगा प्रोसेस्ड फूड अर्थात संसाधित खाद्य का निर्माण करना। चलिए हो गया। अगली बातें अब आइएगा एनसीईआरटी के द्वारा थ्री क्रिटिकल रिसर्च एरिया ऑफ biotechnology, जैव प्रौद्योगिकी के तीन विवेचनात्मक अनुसंधान क्षेत्र, मतलब जो आप बायोटेक्नोलॉजी करने वाले हैं, बायोटेक्नोलॉजी में किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा, इसी बातों की चर्चा हम देखने वाले हैं। बायोटेक्नोलॉजी में तीन विवेचनात्मक अनुसंधान क्षेत्र क्या-क्या करेंगे, आइए जरा सबसे पहला नंबर की बात यदि किया जाए, अरे रे मारबो ना टंगवा भसका देबो, समझनी ना। चलिए देखिएगा, आइए देखिए, हाँ तो हमने बोला three critical research area of biotechnology, जैव प्रौद्योगिकी के तीन विवेचनात्मक अनुसंधान क्षेत्र के बारे में देखिए। कौन है सर तीन विवेचनात्मक अनुसंधान क्षेत्र, क्या-क्या कहता है, आइएगा। पहला नंबर में, पहला नंबर में देखो बाबू, पहला नंबर में हम कैसे कैसे हो रहा है, कुछ दाबियो यार तो कंट्रोल होगा, कौची दाबे कौची दाबे, अरे पंखा बंद करो, पंखा बंद करो, एक मिनट थोड़ा सा रुक जाओ।
चलो देखो, पता चलिएगा, तो तीन क्षेत्र ना बता रहे थे, आइए जरा, तीन विवेचनात्मक क्षेत्र हैं, तीन एरियाज हैं। आइए जरा क्या क्या होता है तीनों के अंतर्गत, आइए सबसे पहला हम चर्चा करते हैं। सबसे पहला नंबर में, सबसे पहला नंबर में हम उन्नत जीव जैसे सूक्ष्म जीव और उसके एंजाइम को हम सर्वोत्तम उत्प्रेरक का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। मतलब जो हमारा सूक्ष्म जीव का प्रयोग से कुछ चीजों का बनाना है, सबसे पहले उन्नत जीवों का हम क्या करेंगे, निर्माण। शॉर्ट में समझ जाइए, उन्नत जीवों जैसे कि आप याद रख लेना कौन, सूक्ष्म जीव, हम का क्या करेंगे, उन्नत बनाएँगे। उन्नत का मतलब होता है बढ़िया, उन्नत का मतलब क्या हो जाएगा, बढ़िया। हम इसे करेंगे, बढ़िया का निर्माण करेंगे, बढ़िया एंजाइम का निर्माण करेंगे, सर्वोत्तम प्रवृत्ति का निर्माण करेंगे। उसके बाद दूसरा नंबर में क्या करेंगे सर, उसके बाद जब बताइएगा किसी भी सूक्ष्म जीवों से अगर कुछ चीजों को निकालना है तो क्या उस सूक्ष्म जीव को क्या सर्वोत्तम परिस्थिति आपको नहीं देना होगा क्या? सर्वोत्तम परिस्थिति का मतलब अच्छा सिचुएशन। अब किसी सूक्ष्म जीव को रखकर आप उससे एंजाइम निकलवाने वाले हैं तो एंजाइम वह तभी ना देगा जब उसे सर्वोत्तम परिस्थिति को रखिएगा। हम चाहते हैं कि आपसे कुछ ना कुछ आ, हम अपेक्षा रख रहे हैं कि आपका रिजल्ट अच्छा हो, सब कुछ बढ़िया हो, तो उसी प्रकार से हम आपको परिस्थिति में ढालेंगे, मतलब सर्वोत्तम परिस्थिति देंगे, उस अनुसार से पढ़ाएँगे, उस अनुसार से देखभाल करेंगे, तभी ना आपका रिजल्ट का हम क्षमता रखेंगे जी। अर्थात सर्वोत्तम परिस्थिति। तीसरा नंबर में क्या करेंगे, अब जो भी सर्वोत्तम परिस्थिति के बाद जो भी चीजें बनेगा, जैसे प्रोटीन, कार्बनिक यौगिक, जो भी चीज बनेगा उसमें क्या करेंगे, शुद्धिकरण करेंगे, देखेंगे, अच्छा से जांचेंगे, परखेंगे, उसके बाद मार्केट में उस चीजों को लॉन्च कर देंगे कि लीजिए हमने बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग करके हमने ऐसे चीजों का निर्माण किया है, आप सभी लोग इसका लाभ उठाएँ। सिंपल सी बातें। सबसे पहला नंबर में क्या करेंगे, उन्नत जीवों का निर्माण करेंगे। समझ रहा बात को? तो उन्नत जीवों का निर्माण कब कीजिएगा, जब आप सर्वोत्तम परिस्थिति उन्नत जीवों को दीजिएगा। जब सर्वोत्तम परिस्थिति दे दीजिएगा तो वह उन्नत जीव प्रोडक्ट का निर्माण करेगा, एंजाइम या यौगिक जो भी बनाना होगा कुछ भी बनाएँगे। अरे सूक्ष्म जीव ने बहुत कुछ को कर सकते हैं, कुछ भी चीजों का निर्माण करेगा। तो अब उसका शुद्धिकरण करेंगे, जांच पड़ताल करेंगे कि क्या है, कैसे है, बढ़िया है, खराब है, पब्लिक को जो भी ऑडियंस हैं, सभी लोगों को बीमार कर सकता है, नष्ट कर सकता है, कौची में दिक्कतें ला सकता है, ये सभी चीजों को देखभाल करके, मतलब शुद्धिकरण करके फिर उसे मार्केट में क्या कर देंगे, बेच देंगे, निकाल देंगे और कहेंगे लीजिए इसका प्रयोग कीजिए, हमने ऐसा चीजों का क्या किया, इस्तेमाल किया, बनाया है, निर्माण किया है। बात समझ में आया? तो ये आपकी हो गई बातें। अब आइए अगली बातें, बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर। आइए ये क्या है, कृषि में जैव प्रौद्योगिकी का प्रयोग, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, याद रखना जरा। बायोटेक्नोलॉजी, यहीं से चैप्टर आपका अच्छा तरीके से मोड़ ले रहा है। बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर अर्थात कृषि में जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग। सबसे पहले आप हमें ये बताइएगा, जब भी कोई इंसान यदि कृषि के लिए कोई पौधा का निर्माण करेगा तो उसका दिमाग में एक बात जरूर रहेगा कि हम एक ऐसे फसलों का निर्माण करें जिससे पैदावार में आवश्यकता से ज्यादा क्या हो, वृद्धि हो। ये दिमाग में रहेगा कि नहीं रहेगा? हम पौधा बनाइए रहे हैं तो नहीं मेरा दिमाग में ये रहेगा कि जैसा पहले वाला पौधा है उससे लाख गुना अच्छा पौधा, फसलें अच्छा उत्पाद दे, पहला दिमाग में ही रहेगा। दूसरा दिमाग हम ये भी रखेंगे कि हमारे पेड़ पौधा को कीड़ा मकोड़ा बहुत परेशान करता है, उस कीड़े मकोड़े से कैसे बचे, ऐसा पौधा का निर्माण करेंगे। अरे करेंगे कि नहीं करेंगे कि कीड़ा मकोड़ा हमारे पौधे को किसी भी प्रकार से नुकसान ना पहुंचा सके। तीसरा नंबर, ठंडा हो, गर्मी हो, बरसात हो, हमको उससे कुछ मतलब नहीं है, किसी भी सिचुएशन में, किसी भी परिस्थिति में वह पौधा क्या कर जाए, विकास कर जाए, उग जाए, निर्माण हो जाए, ये भी मेरा दिमाग में रहेगा। रहेगा कि नहीं रहेगा? और साथ ही साथ ये भी दिमाग में रहेंगे कि जो फसल हमने बोया है वह फसल से पृथ्वी को अर्थात मिट्टी को किसी भी प्रकार से नुकसान ना पहुंचे, जहां तक हो फायदा ही फायदा पहुंचे। तो यह सब एक फसल का जब हम मॉडिफिकेशन करेंगे तो ये सब मेरा दिमाग में चलेगा कि नहीं चलेगा? आप बताइएगा, ये सब चीजों को लेकर चलेंगे कि नहीं चलेंगे जी? बिल्कुल लेकर चलेंगे। अरे करेंगे कि नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे सर। आइएगा, तो जब आप एक फसल वाले पौधे का अगर आप निर्माण कर रहे हैं तो ऐसी परिस्थितियां में हमने मुख्य रूप से बता दिया, पहला टारगेट ये रहेगा कि आवश्यकता से ज्यादा उत्पादन दे। दूसरा टारगेट ये रहेगा हमारे पौधे को कोई कीड़े मकोड़े से कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। तीसरा टारगेट यह रहेगा कि किसी भी परिस्थिति में वह उग जाए। बस हो गया कहानी। चौथा नंबर में एक और याद रखना कि धरतियों ऋतुओं को नुकसान ना पहुंचाए, ज्यादातर जहां तक उसे फायदा ही मिले।
आइए, तो बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग हम करने वाले हैं कौन क्षेत्र में जी? कृषि के क्षेत्र में। अब देखो, फसलों की वृद्धि, यदि बात करें फूड मटेरियल अर्थात खाद्य उत्पादन की वृद्धि, आप तीन तरीके से आप कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। पहला नंबर में आप एग्रोकेमिकल बेस्ड कृषि करके। अब एग्रोकेमिकल बेस्ड कृषि क्या होता है सर? मतलब जब आप कृषि में केमिकल का उपयोग करते हैं, जैसे देखना सरसों के दिन में भुड़भुड़ी बना तो भुड़ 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 करके देते रहता है, सब तेल देते रहा, धान के खेत में पूरा देते रहता है दवाइयां, अरे देते रहा कि नहीं? तो ऐसी परिस्थिति में फसल बढ़ता है कि नहीं? आप उसको छोड़ दीजिए, वैसे ही छोड़ दीजिए, पता चलेगा सब लहिया चाट लिया, सब मतलब फूल जो भी था सब मुरझा गया, सब खराब कर दिया, पौधे को कीड़ा मकोड़ा क्या कर गया, मार गया। अरे मार दिया ना जी। अर्थात आप फसलों की वृद्धि आप एक तरीके से कर सकते हैं कृषि रसायन पर आधारित कौची करके, कृषि करके, मतलब रसायन का प्रयोग करके कृषि कीजिए। दूसरा नंबर में कार्बनिक कृषि। अब कार्बनिक कृषि क्या होता है सर? कार्बनिक कृषि का मतलब होता है ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। ये क्या है हम आगे आपको बताएंगे। ऑर्गेनिक कृषि हम क्या होता है ये हम आपको बताएंगे, लेकिन आप यहाँ पर ऑर्गेनिक पढ़ाएंगे इसके बारे में हम अगले चैप्टर में, एक, एक चैप्टर में आएगा इसका नाम, वहां पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन अभी हल्का फुल्का जान जाइए कार्बनिक खेती क्या होता है। आप नाइन्थ की टेंथ में आप पढ़े होंगे बिश्नोई परिवार के बारे में, चिपको आंदोलन पढ़े होंगे, तो वहां पर बिश्नोई परिवार के बारे में बताया गया होगा और वहीं पर कृषि के बारे में भी चर्चा किया गया होगा, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। मतलब जब भी कोई फसल आप लगा रहे हैं, मोटा मोटी समझ जाइए, जब भी जहां भी कोई फसल लगा रहे हैं तो उस फसल से केवल लाभ हो, साइड से कोई खाद मसाला तेल फेल देना ना पड़े, वहां का माल वहीं पर रह जाए, तो यह एक प्रकार का कार्बनिक खेती है। अब ऐसे समझेंगे, हमने धान लगाया, धान के लगाने के बाद हमने क्या कर दिया, ऊपर वाला धान का जो होता है कुछ होता है बाल, धान के बाल को हमने ऊपर ऊपर क्या कर लिए, काट लिए। उसके बाद कुछ दिन तक छोड़ दिए ताकि बढ़िया से उसका डाटी पौधा का सूख जाए, और उसके बाद हम आग लगा दिए, पूरा जल गया। जल गया तो उसके जो कार्बनिक पदार्थ हुए वो मिट्टी में आया, तो मिट्टी में आने से मिट्टी का उर्वरक क्षमता क्या होगा, बढ़ेगा। अरे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ी तो खाद मसाला का उपयोग कम करेंगे कि ज्यादा करेंगे? कम जाएगा। अरे कमेगा कि नहीं? तो आप कार्बनिक खेती करके भी क्या कर सकते हैं जी, आप फसलों में पैदावार में वृद्धि कर सकते हैं। और तीसरा क्या है, जेनेटिकली इंजीनियरिंग, मतलब फसल के जीनमे में परिवर्तन कर दीजिएगा, तब ऐसी परिस्थिति में भी आपको आवश्यकता से ज्यादा भोज्य पदार्थ में इन्हेंसमेंट अर्थात वृद्धि देखने को मिलेगा। जब जीन में परिवर्तन भी करते हैं तो आपको फसलों में वृद्धि देखने को मिलते हैं। अब बताइए तीनों में से अच्छा कौन है?
क्या केमिकल का प्रयोग करके आप कृषि कर रहे हैं, क्या ये वाला अच्छा है क्या? नहीं सर, केमिकल का प्रयोग कर रहे हैं, यह केमिकल का अंश पेड़ पौधों फसलों में जाएगा और जब वह कटाएगा तो फिर आएगा हम ही लोग के पास, फिर उसे खाएँगे तो उस खाद्य पदार्थ के माध्यम से, मतलब हम कह सकते हैं डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली मेरे शरीर में केमिकल का अंश जाएगा जो हमें नुकसान कर सकता है, और नुकसान कर भी रहा है आज के समय में, नहीं कर रहा है क्या? हमारी जीवन अवधि दिन प्रतिदिन क्या होते जा रही है, कमते जा रही है, क्योंकि हम लोग ऐसा सारा चीजें खा रहे हैं जो केमिकल से बना है। समझ रहा है बात को? तो ये एक प्रकार का सर, ये कृषि नहीं करना चाहिए लोगों को, लेकिन करते हैं। अगला नंबर ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्री, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर ठीक है, इसमें केमिकल का प्रयोग नहीं किया गया, फसल आपको अच्छा मिला, इसमें कोई दो मत नहीं है, फसल आपको अच्छा मिला, परंतु जब आपने आग लगाया खेतों में तो उससे जो खराब खराब गैसें विषैली विषैली धुएँ जो निकली वह वातावरण में गया। अरे गया कि नहीं गया? तो वातावरण में जाकर वह वातावरण को प्रदूषित ही तो किया। तो ये भी डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली मनुष्य को हानि पहुंचाया, पहुंचाया कि नहीं? लेकिन अगर जिनमें में हम परिवर्तन कर देते हैं, जिनमें में चेंजिंग ला देते हैं और ऐसा फसलें निर्माण कर देते हैं जिसको ना तो ज्यादा केमिकल की जरूरत होगा और ना ज्यादा उर्वरक क्षमता की जरूरत रहेगा, किसी भी चीजों की ज्यादा जरूरत नहीं रहे और किसी मौसम में बन जाए, यदि जीन में परिवर्तन कर देंगे तो ऐसी फसल बन जाए, तो इससे अच्छा कोई कृषि हो सकता है क्या? अर्थात कह सकते हैं सबसे अच्छा कृषि कौन कृषि बोलिएगा? जेनेटिकली इंजीनियरिंग क्रॉप बेस्ड कृषि। कोई दिक्कत यहां तक? शॉर्ट में इसे क्या बोलेंगे? जीएमओ। जीएमओ का मतलब होता है genetically modified organism. Genetically modified organism क्या है? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म ये इंपॉर्टेंट आपको है, अच्छा से इसे देख लीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाबू। आपसे पूछ देता है जीएमओ क्या है और जीएमओ के उद्देश्य क्या होते हैं। यह जीएमओ आवश्यकता से ज्यादा आप सबों के लिए इंपॉर्टेंट है। जीएमओ क्या है और इसके उद्देश्य क्या होते हैं, आइए देखते हैं जरा। जीएमओ नाम ही है जेनेटिकली, मतलब जीन में आप क्या करने वाले हैं, मॉडिफाइड करने वाले हैं। किसके जीन में? ऑर्गेनिज्म में, जैसे कि प्लांट के, बैक्टीरिया के, फंगी के और किसके जी, जीव के, कोई भी जीवों के। यदि यह सभी जीवों के जीन में हम क्या करते हैं, कृत्रिम तरीके से परिवर्तन लाकर अच्छे जीव का निर्माण करते हैं, वही क्या कहलाता है, जीएमओ कहलाता है। जीएमओ बोले तो क्या कहेंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म।
अब ये उद्देश्य क्या है? अब सवाल ये पूछ देगा कि जीएमओ आप क्यों करते हैं, जीएमओ का उद्देश्य क्या है? तो जीएमओ का क्या उद्देश्य है ये बोले पड़ेगा। आप जीन को परिवर्तन ला रहे हैं तो अभी तो हम बताइए दिए, जीन में आप परिवर्तन क्या सोच कर लाइएगा? अपने लाभ के लिए। क्या लाभ के लिए? जैसे कि अजैविक प्रतिबल, वैसा प्रतिबल जो अजैविक है, जैसे कि ठंडा, चाहे चाहे ठंडा का दिन हो, चाहे ड्राइनेस का हो, सूखापन हो, चाहे सॉल्ट हो, चाहे तापमान ज्यादा हो, चाहे लवणीय हो, लवणीय क्षेत्र हो, किसी भी क्षेत्रों में अच्छे तरीके से फसल उग सके और पैदा भी अच्छा तरीके से दे सके, पैदावार की भी अच्छा खासा हो, मतलब अधिक सहन शक्ति वाला पौधे का क्या करेंगे निर्माण करने के लिए, अधिक सहन शक्ति वाले पौधे बोलिए या जीव जंतु के निर्माण करने के लिए हम जीएमओ का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। अर्थात जीन में क्या करते हैं, हम परिवर्तन लाते हैं। कोई दिक्कत? अगली बातें, नेक्स्ट बातें, अगली बातें क्या है? केमिकल पेस्टिसाइड मतलब रासायनिक पीड़कनाशी, मतलब वैसा केमिकल जो पीड़क को, पीड़क बोले तो जो सब कीड़वन मकोड़वन होता है, कीड़ा मकोड़ा को मारने के लिए प्रयोग करते हैं, वो कम से कम हमको इस पर निर्भर होना हो, इसलिए हम क्या करते हैं, जीएमओ करते हैं, जीने में परिवर्तन लाते हैं। कोई दिक्कत? अगला नंबर, फसल की कटाई के बाद ज्यादा मात्रा में वेस्ट मटेरियल अर्थात अपशिष्ट पदार्थ ना बने, इसके लिए भी हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, आप कहिएगा जीएमओ करते हैं। अगला नंबर में फसल के द्वारा खनिजों में क्या हो, वृद्धि हो, इसके लिए भी हम क्या करते हैं, जीएमओ करते हैं। उसके बाद अगला नंबर में फूड मटेरियल में वृद्धि होने के लिए तो करबे करते हैं, साथ ही साथ पता चला फूड मटेरियल ढेर सारा है लेकिन उसमें पोषण का स्तर पूरा गिरल है, तो कोई फायदा है जेनेटिक मॉडिफाइड करने से? अर्थात भोज्य पदार्थ में न्यूट्रिएंट्स लेवल को इंक्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं जी, तो आप कहिएगा सर जीएमओ करते हैं, अर्थात जेनेटिकली मॉडिफाइड करते हैं। कोई दिक्कत यहां तक? ये आपकी सारी बातें हैं। अब अब जेनेटिकली मॉडिफिकेशन आपने किया तो ये कहता है जीएमओ कौची कौची पर निर्भर करता है। अब पता चल रहा है कि इसमें हम जीन के मॉडिफिकेशन करने वाले हैं इस लड़की के अंदर। अब बताइएगा तो ये जीएमओ जेनेटिकली मॉडिफिकेशन ये कौची कौची चीजों पर निर्भर करेगा। पहला नंबर में जिसके अंदर जीन आप डाल रहे हैं पूरा का पूरा ये गड़बड़ रहे, शुरू से लेकर अंत तक संपूर्ण तरीके से ये गड़बड़ रहेगा। तो हम अगर जीन में मॉडिफिकेशन करेंगे तो जीएमओ से कुछ ज्यादा परिवर्तन देखने को मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। अरे मिलेगा जी, पूरा का पूरा खराब है, पूरा का पूरा पौधे खराब है, तो एक दो जीन चेंज करने से क्या कुछ परिवर्तन दिखेगा क्या? जीएमओ वहीं पर जीएमओ अच्छा तभी होगा, ये निम्नलिखित चीजों पर निर्भर करता है। जीन अच्छा होगा तभी जीन का मॉडिफिकेशन कीजिएगा, तब अच्छा फसलें आएगी। अब जीन एक खराब है, उसको जीन को तुम ट्रांसफर कर दिया, कहा कि हमने जीन मॉडिफिकेशन किया, अरे अच्छा वाला किया क्या? नहीं किया, तो कोई फायदा है क्या? नहीं। अगला नंबर में होस्ट प्लांट, जिसके अंदर आप जीन डाल रहे हैं वह पौधा कुछ ना कुछ अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं पूरा खराब है, पता चला कि पेड़ से पूरा पेड़ का पत्ती तत्ती सब जरल मरल है, हमेशा उसका ठुठरल ठुठरल पत्तियां आता है, और तुमने जीन परिवर्तन किया फल ज्यादा लगे, तो बताइएगा कोई फायदा करेगा? आपने जीन परिवर्तन कर लिया लेकिन उसका पत्तियां आता है ठिठुरल ठिठुरल, पुष्पे कम उगता है, तो कोई फायदा नहीं होगा। अगला नंबर में क्या, ऑर्गेनिज्म के नेचर पर, तो हमारा याद रखिएगा जीएमओ का व्यवहार कौची कौची पर निर्भर करेगा, जीन पर और कौची पर, हॉस्ट प्लांट पर, जिसके अंदर आप डाल रहे हैं वो अच्छा होना चाहिए, और हमारा कौची जी, जीव के प्रवृत्ति पर, जीव के प्रवृत्ति पर, ये सभी चीजों पर निर्भर करता है जीएमओ, जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म यदि आपसे पूछ दे कि जीएमओ से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्यों को लिखें, तो नहीं लिखा जाएगा। नाम ही जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, यदि किसी भी जीव जंतुओं के जीन में कृत्रिम तरीके से परिवर्तन लाकर एक नया जीव जंतु का निर्माण करते हैं, नया पेड़ पौधा का निर्माण करते हैं, वही क्या कहलाता है, जीएमओ कहलाता है। जीएमओ हम निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए करते हैं, जैसे कि पहला क्या बोलोगे, पहला क्या, अजैविक प्रतिबल। अपना भाषा में बोलना है तो अपना भाषा में बोलिए। अजैविक प्रतिबल से अधिक सहनशीलता का क्या करने के लिए, निर्माण करने के लिए। दूसरा नंबर में रासायनिक पीड़कनाशी का कम से कम प्रयोग करने के लिए। अगला नंबर में फसल की कटाई के बाद कम से कम क्या बने, वेस्ट पदार्थ बने, इसके लिए करते हैं। अगला नंबर में फसल के द्वारा खनिज की मात्रा आवश्यकता से ज्यादा वृद्धि हो, इसके लिए करते हैं। और जो भोज्य पदार्थ बने वह भोज्य पदार्थ में पोषण का स्तर अधिक हो, इसके लिए भी करते हैं। कोई दिक्कत यहाँ तक समझ में आया? इसको ऐसे नहीं याद रखना है, अपना दिमाग से। हम क्यों जेनेटिक मॉडिफाइड कर रहे हैं, अपना दिमाग से रख लीजिए। तो आप इसको ऐसा नहीं कि जैसा लिखा है वैसा बोलना है, सोच के बोलिए हम क्यों जीन में परिवर्तन करेंगे। तो पैदावार में वृद्धि करने के लिए पहला हो गया, पैदावार में वृद्धि करने के लिए, पीड़कनाशियों से बचने के लिए, पीड़कनाशी का मतलब समझ रहा है ना, कीड़े मकोड़े से जो नष्ट हो जाते हैं पेड़ पौधा, उस पीड़कनाशियों से बचने के लिए जीएमओ करते हैं। उसके बाद किसी भी वातावरण में पेड़ पौधे उग सकें, इसके लिए भी जीएमओ करते हैं। करते हैं कि नहीं करते हैं? कोई दिक्कत?
उसके बाद पैदावार की जो वृद्धि हो, जो खाद्य पदार्थ का उत्पादन हो, वह खाद्य पदार्थ में उचित मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में पोषणीय माध्यम हो, पोषणीय चीज हो, इसके लिए भी हम जीएमओ करते हैं। और साथ ही साथ खनिज पदार्थ को वृद्धि के लिए भी हम क्या करते हैं, जीएमओ करते हैं। बात समझ में आया? कोई दिक्कत? तो ये यहाँ तक आपकी बिंदु हो गई। कल की क्लास में हम आपको देखेंगे पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, बोलते हो पीड़क प्रतिरोधी फसल। क्या है पीड़क प्रतिरोधी फसल? ऐसे ऐसे फसलों का निर्माण करेंगे जो आपके कोई भी कीड़े मकोड़े से नुकसान ज्यादा नहीं उस पौधे को कर पाएँगे। नाम ही है पीड़क प्रतिरोधी, मतलब वैसा फसल जो प्रतिरोध का काम करेगा। किसके लिए? पीड़कों के लिए, कीड़े मकोड़े के लिए। ऐसा पौधा बनाइए देंगे, ऐसा जीने डाल देंगे ना, किसी का शरीर ये पूरा पौधा में बदबू मारेगा, बदबू मारेगा तो कोई आके सटवे नहीं करेगा, कीड़ा हुआ पड़ा। किसी में कुछ करेंगे, किसी में कुछ करेंगे, वो तरह तरह का चीजें हैं, काफी आवश्यकता से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बहुत सारे पीड़क प्रतिरोधी फसल का निर्माण हुआ है, जैसे कि बीटी कॉटन, जैसे कि बीटी कॉर्न, जैसे कि टोमेटो, जैसे कि पोटैटो, ये सारे के सारे ऐसे फसल का निर्माण किए गए हैं जो फसल पीड़क प्रतिरोधी है, अर्थात इसे कीड़े मकोड़े ज्यादा नुकसान पहुंचा नहीं सकते हैं। और सारा का सारा आवश्यकता से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एक करके हम पढ़ेंगे। चार से पांच दिन का यह क्लास होगा, समाप्त हो जाएगा कंप्लीट यहां तक। तो आप हमें सबसे पहले ये बता दीजिए आज कौन सा चैप्टर चल रहा है जी? बोलो जरा, कौन सा चैप्टर? मतलब जैव प्रौद्योगिकी का हम क्या करने वाले हैं, उपयोग। सीधी सी बातें, सबसे पहले बताइएगा जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग कौन कौन क्षेत्र में, बोलो। पहला क्या, दूसरा क्या, तीसरा क्या, चौथा क्या, पांचवा क्या और छठा क्या। अगली बातें, नेक्स्ट बातें, हमने बोला three critical research area of biotechnology, मतलब जीवों पर रिसर्च करने के लिए इतना ऐसे समझ जाइए कि तीन आपके, आपके क्रिटिकल रिसर्च एरियाज हैं, जहां पहला जगह क्या किया जाता है, अच्छे सूक्ष्म जीवों की चयन की जाती है। सबसे पहली बात है सूक्ष्म जीवों का उन्नत क्वालिटी का सूक्ष्म जीव का क्या किया जाता है, निर्माण किया जाता है। दूसरा क्या करेगा, उचित वातावरण में रखेगा। तीसरा क्या करेगा, जो भी प्रोडक्शन उत्पाद बनेगा उस उत्पाद की जांच पड़ताल करके वह मार्केट में क्या कर देगा, भेज देगा। कंप्लीट यहां तक तीनों बिंदु मत लंबा याद रखो, तीन बिंदु याद रखना। पहला क्या करेगा, आप बोलिए, पहला क्या करेगा, सूक्ष्म जीवों का, ऐसा सूक्ष्म जीव का निर्माण करेगा जो हम लोगों के लिए क्या करे, लाभदायक हो। उसके बाद वह सूक्ष्म जीव को कैसा वातावरण देगा, दूसरा उचित वातावरण देगा। तीसरा नंबर में क्या करेगा, जो प्रोडक्ट करेगा, उत्पादन करेगा, उसको हम क्या करेंगे, बढ़िया से जांच पड़ताल करके आगे की ओर भेजेंगे।
चलिए हो गया। उसके बाद बताइएगा, कृषि में भोज उत्पादन को बढ़ाने के क्या एक तरीका है? क्या तीन तरीका है। पहला कौची का इस्तेमाल कीजिए, केमिकल का। पहला कौची का, दूसरा कौची का इस्तेमाल कीजिए, दूसरा कौची का इस्तेमाल कीजिए, अर्थात ऑर्गेनिक कृषि का इस्तेमाल कीजिए। और तीसरा नंबर में किसका इस्तेमाल कीजिए? जेनेटिकली इंजीनियरिंग क्रॉप फसल का निर्माण के लिए। तीनों में से सबसे बढ़िया कौन हो जाएगा? जेनेटिकली इंजीनियरिंग क्रॉप, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का प्रदूषण प्रदूषण नहीं है। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म में जीएमओ क्या है? सबसे पहले जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जब जीवों के जीन में हम परिवर्तन लाते हैं वही क्या कहलाता है? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाता है। क्यों लाते हैं? तो निम्नलिखित उद्देश्यों के कारण लाते हैं। और जीएमओ कौची कौची पर निर्भर करेगा, जीन की गुणवत्ता पर, जीन कैसी है, उसके बाद किसके अंदर डाल रहे हैं वो भी निर्भर करेगा, और जीव के प्रवृत्ति पर। जैसे कि पता चल रहा है हम पढ़ा रहे हैं और आप अच्छा पढ़ लें, आप अच्छा परफॉर्मेंस करें, हम मानिए जीन है, हम आपको बहुत कुछ सिखा रहे हैं, बहुत कुछ पढ़ा रहे हैं, आप सारा का सारा पढ़ जाएं, सारी बातें जान जाएं, अच्छा परफॉर्मेंस करें, ये निर्भर आप पर भी करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? हम यहाँ से भूख रहे हैं और आपका कुछ उस प्रकार से है ही नहीं है, मतलब वो आप उस प्रकार का लूरे लक्षण नहीं है, तो आप बताइएगा क्या हम हम अच्छा रहे लेकिन कोई फायदा किया क्या? नहीं किया। अर्थात हमरो पर निर्भर करेगा, हमरा पर निर्भर करेगा हम कैसा पढ़ा रहे हैं। दूसरा नंबर में आप पर भी निर्भर करेगा जिसपे हम ज्ञान दे रहे हैं। समझ रहा है बातों को? उसके बाद जीव की प्रवृत्ति पर हमारा निर्भर करता है। इसके उद्देश्य क्या हैं? सारे उद्देश्यों के हम आपको बता दिए, ये सब याद हो गया होगा आपके जुआ पर। ये सारी कहानियां हो गई कंप्लीट। कल हम पढ़ेंगे पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट के बारे में, कल की क्लास में देखेंगे।